नमस्कार में हूँ साधना सिंग और आप देख रहें आई बेन नाई नियूस आईए नज़र डालते हैं आज की ताजातरीन खबरों पर मध्यप्रदेश में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा हैं मध्यप्रदेश के मुरेन जीले में 10 नए पॉजिटिव मरीज सामने आये थे जबकि कल एक दमपति को भी कोरोना वाइरस होने के पुष्टी हुई थी मुरेना में कुल पॉजिटिव मरीजों की संख्या बारा हो गई हैं मुरेना स्वास्तव विफाक में कुल 30 लोगों के सेंपल जांच के लिए भेज गए थे जिसमें से 10 लोगों को कोरोना पॉजिटिव होने के पुष्टी हुई हैं बताय जा रहा हैं कि जो यूवग 17 मार्च को दुबाई से भोपा लोटा था उसी के संपर्क में आने से पहले उसकी पतनी को कोरोना हुआ था उसके बाद उसके संपर्क में जो भी 26 लोग आये थे उसमें से 10 लोगों को कोरोना वाइरस होने के पुष्टी हुई हैं बरतमान में जो 10 कोरोना वाइरस मरीज मिले हैं इन में पूरूश के अलावा महिलाएं और बच्चे भी शामिल है ये जो दुबबई वाला परिवार है उनी के परिवार के 10 लोगों का और रिजल्ट जो है पॉजिटिव आया है सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि वो एक ही परिवार के सब लोग है हम लोगों ने एतियाद और प्रिकॉशन के तहत जो है टोटल 26 लोगों के सांपल लिये थे जिसमें वो दो सस्पेक्ट केस शामिल थे उसमें से जो है हमारे पास जो रिपोर्ट आई है बाकी सभी केसे नेगटिव आई है केवल 10 केस और जो है पॉजिटिव आया है इसी लिए जो है वहाँ पे हम लोगों ने पूरे परिवार को ही कॉरेंटाइन किया हुआ था और उनका उपचार भी चालू कर दिया था और एतियाद के तौर पर हमने टेस्टिंग की टेस्टिंग के बेसिस पे जो है जो रिजल्ट सामने आया है यह पाया गया है कि उस पति-पत्नी के इलावा जो है दस और लोग जो है पॉजिटिव पाये गए हैं लेकिन सभी का कंडिशन जो है टोटली आसिम्टोमाटिक है मतलब उनका जो है कोई भी कोरोना जैसे लक्षन नहीं है उनको सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं है उनके सारे वाइटल्स और पैरामीटर्स जो है नॉर्मल है स्टेबल है इन फाक्ट जो मेंन सस्पेक्ट है जो वो दमपत्ती वो भी क्रिटिकल नहीं है बिल्कुल ही नॉर्मल कंडिशन में है और उनका उपचार जारी है बस इतना ही बने रही हमारे साथ IBN 9 News में मैं हूँ आपके साथ साथ नासी